हेलो एबरीवन तो कैसे आप सभी आई होप आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे और मैं भी वेक आपका फिश्टे स्वाह करता हूं आपके परिवाद कॉलेज अपडेट्स में तो डेकिए मुझे काफी जादा मेरे यूट्यूब पर भी कमेंट मुझे मिल रहे है और दवाओ क्यों किया जा रहा है मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं उसका भी रीजन बताऊंगा और आप सभी को पता होगा कि आज जैसे की चार जून यानि चार तारीक हो चुकी है और एक्जाम आपके साथ जून से स्टार्ट होने वाले है ठीक है पहले गाईलाइन्स आई बहुत के नाम से जाना जाता है जिसे गाइडलाइन्स में भी डो लिंक के तोर पर उन्होंने बताया था तो चलिए देखिए एंसी वैप और रेगुलर का जो पोटल है बहुत स्मूदली काम कर रहा है पर जो एसवेल का जो पोटल है ओ भी पोटल जिस पर रेजिस्टेशन होना ह जिस पर एक्जामीनर को सीट एवलेवल होगी स्टूडेट दौळारा वह पोटल ही किरैस है वह मतलब टेंपर ली यह ज़िए जब इस पर खोला जाता है इसे ओपन किया जाता तो क्या आता है पांचो टीन सर्विस टेंपरैली अने वल एक वाता ही जब सर्विस टेंपरै दो से तीन दिन तक तो यह चली रहा है ठीक है और कि साथ जून से एक्जामिनर एक्जामिनेसन आपके स्टार्ट होने वाले है तो अपी स्टूट्ट यही मुझसे बूच रहे कि सर्म करें तो करें क्या क्या एंसी बैब बाला जो रेगुलर वाला पोर्टल है उस पर रजिस पर रहे है तो बहुत बॉड़ा कर रहे हो रेजिस्ट्रेशन काने के बाद उसमें तो किसी किसी को तो अपना कोर्स भी नहीं मिला चैसे पुछ बूले गा क्योंकि आप स्टूटेंट हो महां को सारा आपकी आईड भी इन-बैलिट बताएगी आपका रेजिस्ट्रेशन भ उपन करता है तो एक student को करने पास message आया कि sir मैंने जैसी portal को open किया तो वो phone चला phone में खुल नहीं रहा तो उसने उससे में क्या करा अपना mobile जमीन पर मार दिया तो कहीं न कहीं मैं तो यह की बात जानता हूं अपने हैंड सेट को ना तो तोड़े यह problem only आपके साथ नहीं है जितने भी स्टूडेंट है जितने भी फाइनलियर के तरफ से एसोल की तरफ से अगर इतनी प्रॉब्लम आ रही है तो नहीं रिलीज करने चाहिए पर अब स्टूडेंट मुझसे कहा था कि सरी पोटल कब कब तक ओपन होगा देखिए जैसी अपडेट थी कि यह पोटल आज दस बज़े के बाद ओपन होना था जो अभी तक ओपन नहीं हुआ है क्या भी साम के पांचवे तक ओपन होगा देगिए मैं आपको एक बात बता रहा हू तो कोशन पेपर कहां से कर डाउनलोड करेंगे और अंसबर सीट हम कहां पर अफलोड करेंगे यह तो खुद वो ने सोचना चाहिए ना ऑनली एडमिकार्ट पकड़ाने से कुछ नहीं होगा बाकि मुझे जहां तक मुझे जहां तक मुझे इंफॉमेशन मिली है यह पोटल आज ही बर्किंग करने लगेगा बर्क करने लगेगा साम तक ही बर्क करने लगेगा अगर नहीं करने लगा तो कल से दो दिन बच जाएंगे अगर यह ऐसा भी हो सकता है कि एक जामिनेशन से एक दिन पहले का टाइम दे तो उस टाइम पर और हालत इसकी वह और ही हो है लास्ट के दो दिन में तो आपका इग्जामिनेशन पोस्पांड होना निच्चत है क्योंकि जब कोई स्टूडन रजिस्टेशन नहीं करवा पाएगा तो वो पेपर किसका लेंगे ठीक है बात आप यह मान के चलो आपको कोई पैनिक नहीं होना घवराना नहीं है फोन को नहीं तोड़ना है घर में बैठी है जैसी पोटल ओन होगा टेलीग्राम चैनल पर मैं बता दूँगा बाकी यूटूब के दोरा भी मैं आपको इंफोमेशन दे दूँगा पैनिक नही होना भाकि फोन कर लीजे फोन नहीं उठाता कोई पी इनकी सर्विस सबसे कहती है कोई फोन उठाने Without No Berry करा रखे कोई जबाब देने वालो नहीं है तो कहीं नहीं तो पर्वाई है एस अफोली थैडव से जिनने इन्हnom सुदाना चाहिए हां मानते है को रोना चल रहा है पर एक्जामिनेशन लेने की जरूवत क्या थी जब को बीडी चल रहा था या तो इनको पर मोड कर दो ठीक है आप अब तुमने स्टूडेंट का एड्मी कार्ड निकाल दिया और और पोटल भी काम नहीं कर तो स्टूडेंट ऐसे ऐसी जगह से आते हैं जिनको इतनी प्रॉब्लम हो रही हो कि उनको यह नहीं पता कि अब करे क्या कहां कोशन पेपर आएगा क्योंगी कोशन पेपर तो मैं तब बताऊंगा जब पोटल काम करेगा देखिए डणने की जरूवर नहीं है पैनिक नहीं होन यह लिखित बात है अगर फर्स्ट फेस में आपका एक्जामीनेशन नहीं होगा तो सेगंड फेस में होगा ऐसा दिल्ली यूनिवर्सिटी वालों ने बोला है तो घबराने की जरूवर नहीं है जैसी पोटल ओपन होगा मैं इंफॉर्म करूंगा बाकि मैं एक छोटी एक्जामीनेशन नहीं बस यह प्रॉब्लम आपकी तरफ से नहीं है ठीक है बाकी मैं फिक्स बात करता हूं बाकी अब देखने वाली बात रहेगी कि क्या यह पोटल आज साम तक स्टार्ट हो पाता है या नहीं क्योंकि एक लाग स्टूडेंट का पेपर देगा एक लाग और एक लाग स्टूडेंट कम नहीं होते अगर पोटल आज स्टार्ट नहीं हो तो एक दिन अगर एक दिन पहले भी इन्नोंने स्टार्ट कर दिया तो आदे से जाता बच्छे तो एक्जामीनेशन देने के लाइक ही नहीं बचेंगे क्योंकि पोटल दुवारा क्रेस कर जा टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थैंक यू